Everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि इस समय पूरे उत्तर प्रदेश में शिक्षकों की वरिष्ठता सूची बन रही है और वरिष्ठता सूची विवाद बढ़ता ही जा रहा है। दोस्तों, ऐसे में बहुत सारे जनपदों की आपने अभी तक वरिष्ठता सूची देख लिया होगा, लेकिन अब तक की जो सबसे स्पष्ट और सबसे सही और नियमों के अनुसार वरिष्ठता सूची जारी हुई है, वह सूची बहराइच जिले से जारी हुई है, उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले से। दोस्तों, एक और जिले ने जारी की वरिष्ठता सूची। पूरे उत्तर प्रदेश में माना जा रहा है कि अब तक की जो सबसे सही सूची जारी की गई है वो बहराइच जिले से है, जो कि अध्यापक सेवा नियमावली 1981 के अधीन जो भी बात कही गई है उसमें हर बात का पालन किया गया है। उसके बाद हमारे बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश के जो सचिव महोदय हैं, उन्होंने जो आदेश जारी किया था उस उनकी भी सारी बातें वहाँ पर फॉलो की गई हैं। तो अब तक की सबसे शुद्ध, स्पष्ट एवं नियमावली के अनुरूप अन्य जिलों की सूची भी ऐसी ही जारी होना चाहिए। लेकिन दोस्तों, सबसे बड़ी विडंबना ये है कि बेसिक शिक्षा परिषद के कार्यालयों में जो लिपिक तैनात हैं उनकी मनमर्जी, किसी की ना सुनना, किसी की ना मानना, अपने मन की करना, यही हम सबके लिए विवाद का कारण बन जाता है और हम सबके लिए पूरे जीवन के लिए एक दुखदाई घटना बन जाती है। जब तक लिपिकों की योग्यता नहीं बढ़ाई जाती, कमियाँ कभी साथ नहीं छोड़ेंगी। दोस्तों, जो नियमावली है उसको आप समझते हैं, हम समझते हैं, हमारे अधिकारीगण समझते हैं, लेकिन जिसको कार्य करना होता है, जो धरातल पर कार्य करता है, वो कहीं ना कहीं लूप होल छोड़ ही दिया करता है। यद्यपि दोस्तों, यह जो सूची है वो बहुत ही स्पष्ट है, क्लियर है, सारे नियम को यहाँ पर फॉलो किया गया है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ भी बहुत सारे विवाद हैं। तो आइए दोस्तों, हम देखते हैं इस सूची को और हम अंतिम निर्णय पर पहुँचने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या कमियाँ हैं और ये कमियाँ क्यों हैं, किसकी वजह से हैं। इतनी सारी कवायद करने के बाद भी किसी भी एक जिले ने अभी तक पूरी तरह से कंप्लीट परिपूर्ण सूची क्यों नहीं जारी किया, जबकि डेट भी ओवर हो चुकी। एक डेट दी गई थी 15 फरवरी, दूसरी दी गई थी 27 फरवरी, आज 27 फरवरी लास्ट डेट हो गई, उसके बावजूद भी वरिष्ठता सूची में ये ढेर सारी कमियाँ देखने को मिल रही हैं। तो आइए दोस्तों, हम आपको रूबरू कराते हैं बहराइच जिले की इस सूची से। दोस्तों, इस समय आप देख पा रहे हैं जनपद बहराइच उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद के अधीन विद्यालयों में कार्यरत अध्यापकों की वरिष्ठता सूची, और ये सूची है प्राथमिक विद्यालयों में कार्यरत अध्यापकों की। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में 31 दिसंबर 2015 तक, ध्यान दीजिएगा 31 दिसंबर 2015 तक। ऐसा क्यों लिखा गया है? क्योंकि 31 दिसंबर 2015 तक जितने भी अध्यापक नियुक्त हुए थे उन सभी के पाँच वर्ष पूरे हो गए हैं। 2015 के बाद अगर देखा जाए तो 2015 5 20 और 3 8 साल हो गया तो उनके भी हो जाने चाहिए थे, लेकिन यहाँ पर लिखा गया है, अब इसी डेट को ही ले लीजिए कि ये डेट क्यों लिखी गई है। 31 दिसंबर 2015 तक नियुक्त प्राप्त अध्यापकों की अनंतिम वरिष्ठता सूची जनपद बहराइच, प्रकाशन तिथि 27 फरवरी 2023। अब दोस्तों यहीं पर एक बात क्लियर नहीं हो पा रही कि आखिर 31 दिसंबर 2015 क्यों लिखा गया है।
दोस्तों, 31 दिसंबर 2015 लिखने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि जो भी अध्यापक 31 दिसंबर 2015 के बाद नियुक्त हुए हैं उनका अभी पाँच वर्ष का अनुभव पूर्ण नहीं हुआ है।
दोस्तों यह भी संभव हो कि 31 दिसंबर 2015 तक नियुक्त अध्यापकों के लिए जनपद में जो उपलब्ध सीटें हैं वो पूरी की पूरी सीटें भरी जा रही हैं, उसके बाद के जो अध्यापक नियुक्त हुए हैं उनके लिए सीटें बची ही ना हो, इसीलिए यहाँ पर 31 दिसंबर 2015 लिखा गया है।
पहले तो ऊपर क्रम संख्या है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, जितने भी कॉलम बने हैं वो कॉलम संख्या है। उसके नीचे का देखते हैं, वरिष्ठता क्रमांक एक है, विकास खंड क्रमांक भी एक है, नाम है मीना, पद है सहायक अध्यापक, लिंग महिला है, कार्यरत विद्यालय का नाम प्राथमिक विद्यालय जगतपुर, विकास खंड का नाम चित्तौरा है, और नियुक्ति पत्र, नियुक्ति का पत्रांक व दिनांक ये भी है one four eight two dash nine five oblique दो हज़ार पचासी छियासी। सूची क्रमांक सात है। यहाँ पर सूची क्रमांक जो है वो समझ में नहीं आ रहा है कि किस सूची की बात कर रहे हैं। सूची क्रमांक सात है, हो सकता है कि जो जिले में सूची बनी हो वो क्रमांक सात हो या विकासखंड की सूची में क्रमांक सात हो, लेकिन यहाँ पर सूची क्रमांक सात लिखा है। चलिए हम इसको थोड़ी देर के लिए रहने देते हैं।
जन्मतिथि यहाँ लिखा है सात जुलाई उन्नीस सौ बासठ। नियुक्ति पत्र जारी होने की तिथि है इकतीस जुलाई पचासी। विद्यालय में प्रथम कार्यभार ग्रहण की तिथि है इकतीस जुलाई पचासी। प्रशिक्षित वेतनमान प्राप्त करने की तिथि है इकतीस जुलाई पचासी। जाति पिछड़ी जाति, विषय वर्ग है कला, और साथ में यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें छोड़ दी गई हैं। तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं दोस्तों। ये जो सूची जारी हुई है ये आपको बता दें कि ये नियुक्ति पत्र जारी होने की तिथि के अनुसार जारी हुई है। जी हाँ दोस्तों, अब मैं आपको लेकर आया हूँ इस पेज पर। आप देख रहे हैं कि जो वरिष्ठता क्रमांक है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि 1226 और 1227। चलिए हम लोग यहीं पर कंसीडर करते हैं और यहीं पर समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर यहाँ प्रॉब्लम क्या है। विकासखंड से जो क्रमांक जारी हुआ था 18 और यहाँ पर 28, 18 पर दिव्या, 28 पर चेतना सिंह, ये अपने अपने विकासखंड से ये क्रमांक लेकर के ये लोग आए थे। दोनों ही सहायक अध्यापक हैं, दोनों ही महिला हैं। एक का विद्यालय है संविलियन विद्यालय महेंद्र नगर, दूसरे का विद्यालय है प्राथमिक विद्यालय नैपुरा। इनको आप यहाँ पर देखते हुए चलिए, ये जो है अपने विकास खंड से क्रमांक लेकर आए थे 18 और 28। दिव्या जी 18 लेकर और चेतना सिंह जी 28 क्रमांक लेकर के अपने ब्लॉक से आई हुई थी। अब जिले में आने के बाद जब सूची को जो यहाँ पर संविलियन किया गया, सारी सूची को मर्ज किया गया, तो अब यहाँ पर देखिए आगे बढ़िए, अभी इनका जो ये नियुक्ति आदेश का क्रमांक है इसको हम छोड़ते हैं। यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, ग्यारह सूची क्रमांक ग्यारह और ग्यारह ठीक है। ग्यारह पर दिव्या है और ग्यारह पर जो है आपकी चेतना सिंह है। दोनों का नियुक्ति पत्र जारी होने, देखिए दोनों की डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर समान है, 15 मार्च तिरासी, 15 मार्च तिरासी। दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहीं पर जो है एक विवाद जन्म ले रहा है। दोनों की डेट ऑफ बर्थ 15 मार्च तिरासी, 15 मार्च तिरासी है, दोनों की समान है। फिर आगे बढ़ते हैं, प्रथम नियुक्ति तिथि अर्थात आदेश निर्गत तिथि है 9 नवंबर 2015, 9 नवंबर 2015, दोनों की समान है। फिर विद्यालय में कार्यभार ग्रहण तिथि है 18 नवंबर 2015, 18 नवंबर 2015, ये भी समान है। प्रशिक्षित वेतनमान प्राप्त करने की तिथि है 18 नवंबर 2015, 18 नवंबर 2015, यह भी समान है। दोनों ही सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी यहाँ पर दिखाए गए हैं। एक का विषय है भाषा और दूसरे का है विज्ञान और गणित। यानी आप यहाँ पर देखिए सारी चीजें सामान्य हैं।
आपको असामान्य क्या दिख रही है? असामान्य दिख रहा है इनका नियुक्ति पत्र क्रमांक। क्रमांक में भी कुछ असामान्य नहीं दिख रहा, अलग अलग दिख रहा है। छः हज़ार सात सौ चार डैश तेरह, छः हज़ार सात सौ चार डैश तेरह, dash four two three one seven वहाँ पर लिखा है बयालीस तीन सौ सत्रह और यहाँ पर क्या लिखा है पंद्रह सोलह डी टी नौ ग्यारह दो हज़ार पंद्रह। यानी एक ही जो है, एक ही कार्यालय, एक ही बीएसए कार्यालय से ये दोनों ही नियुक्ति पत्र जारी हुए हैं। और एक पर जो है ये आदेश क्रमांक ये लिखा है, पत्रांक लिखा है, दूसरे पर पत्रांक ये लिखा है। तो ये क्या हो सकता है, ऐसा क्यों है? ये गड़बड़ी कहाँ है? ये गड़बड़ी है हमारी ब्लॉक की। किसी ब्लॉक के अध्यापकों को कुछ कहा गया होगा तो उन्होंने कुछ क्रमांक लिख दिया, और किसी ब्लॉक के अध्यापकों को कुछ कहा गया होगा तो उन्होंने कुछ क्रमांक लिख दिया गया। अर्थात एक ही जिले में सामान्य नियम लागू नहीं होते। एक ही बीएसए के अधीन जितने भी खंड शिक्षा अधिकारी हैं उनके कार्यालयों में भी सामान्य नियम नहीं लागू होते। उनके कार्यालयों में जो लिपिक हैं वो भी उन कामन सामान्य नियमों को नहीं मानते, अपनी मन मर्जी के हिसाब से आदेश जारी कर देते हैं और यहाँ पर समस्या आती है। क्या आप यहाँ समझ पा रहे हैं कि 6704, 6704 ऊपर कौन होगा, नीचे कौन होगा? ठीक है, चलिए ये बात तो समझ में नहीं आ रही है। तो जो, जो है अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी है, उसमें अल्फ़ाबेट की भी बात कही गई है कि अल्फ़ा जो इंग्लिश का जो अल्फ़ाबेट है ए से लेकर जेड तक, उस क्रम में अगर सारे विवाद सारा कुछ सेम हो तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर को लेकर के हम आखिरी सूची बनाएंगे। तो आखिरी सूची अगर हम अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर को लेकर के चल रहे हैं तो जरा इधर आ जाइए और ये देखिए यहाँ पर दिव्या और चेतना सिंह। दिव्या का स्पेलिंग डी होता है, डी से शुरू होता है, और चेतना की स्पेलिंग सी से शुरू होता है। इसका मतलब यह है कि सी को पहले होना चाहिए था, डी को बाद में होना चाहिए था।
को नीचे होना चाहिए, लेकिन वो भी नहीं है, अर्थात अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं लिया गया है। तो सबसे पहले नियुक्ति तिथि को लिया गया है और नियुक्ति तिथि समान होने पर दूसरा जो आधार है वो है सूची क्रमांक। सूची क्रमांक का मतलब यह है कि जब आपकी नियुक्ति हुई थी, आपका जब चयन हुआ था, उस चयन के समय जो सूची जारी हुई थी उसमें जो आपका क्रमांक है वो लिया गया है। तो दिव्या का है ग्यारह सौ तिरालीस और चेतना सिंह का है ग्यारह सौ चौवालीस। इसका मतलब दिव्या सीनियर हुई और चेतना सिंह हो गई जूनियर। तो कुल मिलाकर के जो सेवा नियमावली में बात कही गई है, कुल मिलाकर के जो परिषद के सचिव ने आदेश जारी किया है, उन दोनों बातों को यहाँ पर बिल्कुल ध्यान रखा गया है। इसके पहले मैंने जो भी बातें किया वो तो सामान्य बातें थीं, जैसा कि सामान्य लोग बातें कर रहे थे, विवाद उत्पन्न कर रहे थे। लेकिन अंततोगत्वा जो निर्णय पर मैं पहुंच रहा हूं वो निर्णय ये है कि वरिष्ठता सूची का जो नियम है वो क्या है। पहली बात तो प्रथम नियुक्ति तिथि,
प्रथम नियुक्ति तिथि यानी आपकी मौलिक नियुक्ति तिथि। मौलिक नियुक्ति तिथि का मतलब ये होता है कि जिस दिन बीएसए साहब ने आपके आदेश पर साइन किया वो तिथि। तो 9 नवंबर 2015, 9 नवंबर 2015 यहाँ समान है। उसके बाद क्या लिया जाएगा, जो आपके नियुक्ति के समय, नियुक्ति के पहले जो आपकी चयन सूची जारी हुई थी उसमें आपका जो क्रमांक था उस क्रमांक को लिया जाएगा। अगर आप क्रमांक में ऊपर थे तो ऊपर रहेंगे, नीचे थे तो नीचे रहेंगे। तो यहाँ दिव्या जी ऊपर थी इसलिए ग्यारह पर दिव्या जी का नाम है और चेतना सिंह नीचे थी इसलिए ग्यारह पर चेतना जी का नाम है। तो दोस्तों अब बिल्कुल बातें आपको क्लियर, स्पष्ट, क्रिस्टल क्लियर हो गई होंगी कि बहराइच जिले की जो सूची बनी है बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। इसके बाद भी अगर किसी मित्र को कोई जो है संशय होता है तो वह अपनी आपत्ति दे सकता है। तो नमस्कार दोस्तों।